दोस्तों हमारी इस दुनिया में बेहती अनोक्य प्रकार के जानवर पाय चाते हैं जिसमें कुछ जानवर बेहती जादा खतरनाक, कुछ बेहती जादा बड़े, तो कुछ बेहती जादा गुस्थैल होते हैं लेकिन दोस्तों हमारे इस दुनिया में गुछ ऐसे जानवर भी पाया जाते हैं जो कि इतने ज़ादा क्यूट होते हैं कि जिनने देखते ही आप कमन उन्हें अपने पास लखने का करेंगा तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको उन्हीं क्यूट आनिमल्स के बारे में बताने वाले हैं जो कि इतने जादर क्यूट हैं कि आप उन्हें देखते ही अपने घर में पालने का सोचेंगे तो चलिए दोस्तो आज की इस बेहत amazing और cute वीडियो को start करते हैं साथ ही दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पर नए है और आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को subscribe कर लें क्योंकि हमारे चैनल पर आपको ऐसी अमेजिंग वीडियो डेली देखने को मिलती रहेंगी दोस्तो रैबिट जानवरों की एक ऐसी प्रचाती है जो कि ज्यादतर दुनिया के हर देशों में ही पाए जाती है इसके साथ ही ये दुनिया के सबसे क्यूट एनिमल के लिस्ट में भी शामिल होते हैं रैबिट अतने जादा क्यूट होते हैं कि हर कोई इन्हें अपने घरों में पालना चाता है आपने भी कभी ना के भी रैबिट को अपने घर में पाला होगा या फिर आपने किसी ना किसी के घर में रैबिट को पाले हुए तो देखा ही होगा रैबिट बेहत क्यूट होने के साथ साथ बेहत समस्दार भी होते हैं जिन्हें आपसे अगर जरावी खत्रा महसूस हो तो वो तुरंत भाग कर कहीं छिप जाते हैं रैबिट्स का इंसानों के प्रती काफी जादा फ्रेंडली बिहेवियर होता है और वो काफी कम समय में ही इंसानों के साथ घुल मिल जाते हैं लेकिन अगर आपसे इन्हें जरावी खत्रा महसूस होता है तो यह तुरंत आपसे अपना पीचा चुड़ा कर भाग भी जाते हैं आपको बता दे कि खरगोश को आज के समय में काफी जादा संख्या में घरों में पैट बना कर रखा जाता है साथ ही इन रैबिट के मेंटिनेंस का खर्चा भी बहुत कम होता है क्योंकि यह पूरी तरहिके से वेच्टेरियन होते हैं और सिर्फ ग्रीन घास और वेजटेबल्स खाना ही पसंद करते हैं इसी वजह से इन्हें घरों में काफी जादा पाला जाता है नेक्स्ट इस बेबी अलपाकस बेबी अलपाकस दिखने में तो एक बकरी की तरहन नजर आते हैं लेकिन हम आपको बता दे कि असल में ये एक बकरी नहीं होते हैं यह आनिमल दिखने में बेहद जादा क्यूट होता है जोसे हर कोई देखना चाहता है बेबी अलपाकस को जादतर पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है जो की बेहधी जादा क्यूट नजा़ाते हैं इन्हेंगे खेलना काफी पसंद होता है इसके साथ ही ये खेलतो हुए काफी खोबसूरत भी लगते हैं जो कि कभी भी किसी इनसान पर हमला नहीं करते है जिसकी वजह से इन्हें घरों में काफी पाला जाता है लेकिन आपको बता दे कि इनका काफी जाधा ध्यान भी रखना होता है क्योंकि ये खेलते-खेलते किधर निकल चाहें इसका किसी को भी पता नहीं चल पाता नेक्स्ट इस माइक्रो पिक दोस्तों इंडिया में पिक को पालना भले ही कॉंट्रोवर्सिल हो लेकिन अगर आप चाहें तो इस पिक को पाल सकते हैं जिसका नाम है माइक्रो पिक यह इतने जादा क्यूट और अट्रैक्टिव नसर आते हैं कि एक पल के लिए तो आप इन्हें अपने घर में पालना जरूर चाहेंगे क्योंकि यह प्रचाती नॉर्मल पिक्स की तरह नहीं होती है इन्हें पालना किसी भी आम गाय और बकरी की तरह ही होता है यह पिक्स कुछ हद तक डॉक्स की तरह भी होते हैं जिन्हें अपने मालिक के साथ खेलना काफी बसंद होता है इन पिक्स को हमारे इंडिया में भले ही ना पाला जाता हो लेकिन वेस्टरन कंट्रीज में इन्हें काफी जादा पाला जाता है ये पिक इतने ज़्यादा मशूर होते हैं कि इनकी कीमत लाखों में होती है और इनकी कीमत कोई 1.5 लाख से स्टार्ट नहीं होती है बलकि इनकी कीमत इंडियन मार्केट में ही 3 लाख से स्टार्ट होती है नेक्स्ट इस टीकप पपी दोस्तों ये डॉक्स की एक ऐसी प्रचाती है जो कि दुनिया के टॉप क्यूट डॉग में से एक है जिसे देखने के बाद आप इसे अपने घर पर पालने का बिलकुल मन बना ही चुके होंगे इन डॉक्स का कलर ज्यादा तर वाइट ही होता है और इनकी आँखे ब्लू कलर की होती है जिसकी वजह से ये डॉग और भी ज्यादा क्यूट नजराथ है इन डॉक्स का काईट काफी चोटा होता है जिसकी वजह से ये कोई लंबी चलांग नहीं लगा सकते ये इतने ज़्यादा चोटे होते हैं कि आप इन्हें अपनी पॉकेट में भी आराम से रख सकते हैं लेकिन आपको बताते हैं कि इतने चोटे से डॉग इतने ज़्यादा पॉपुलर हैं जिनकी कीमत मार्केट में 3 लाग से भी ज़्यादा होती है नेक्स्ट इस बेबी कैट तो दोस्तो आप बात करते हैं नमबर वन क्यूट आनिमल के बारे में दोस्तो कैट को बहुत से लोग अपनी घरों में पालना बेहत पसंद करते हैं और जिसका मेंन रीजन यही है कि यह बेहत जादा क्यूट और प्यारी होती है cat की बहुत सारी प्रजातियां दुनिया में पाई जाती हैं जिसकी लगबग हर प्रजाती ही बेहुद जादा क्यूट होती है cat smell को लेकर बहुत जादा sensitive होती है साथ ही इन्हें high pitch वाले sound बिल्कुल पसंद नहीं आते हैं और साथ ही इन्हें सामान को गिराने में भी काफी जादा मचाता है क्योंकि अगर आपके घर में cat होगी तो आपने देखा ही होगा कि जादातर cat इधर उधर उधर उच्छल कूद करकर सामान को इधर उधर उधर गिराती ही रहती है साथ ही आपको पता दे कि कैट काफी जादा सुस्त भी होती है जो कि अपनी एनरची बचाने के लिए दिन में लगबग 12-14 घंटे सोती ही रहती है और दोस्तों आपने देखा यह होगा कि बिल्लिया ककड़ी से काफी जादा दड़ती है लेकिन हम आपको बता दे कि वो असल में ककड़ी से नहीं बलकि साप से ड़ती है कपड़ी काफी लंबी होती है इसी वजह से ये बिल्लिया उसे साप समझ लेती है और उससे डट जाती है तो दोस्तों ये थे दुनिया के वेहद क्यूट आनिमल्स उमीद है आपके वीडियो काफी पसंद आई होगी वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें, जादे से जादे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना पुलें